22 दिसंबर का दिन ऐतिहासिक होगा। पूरा विपक्ष लगभग 28 दल एकजुट होकर पूरे देश में 151 सांसदों के निलंबन का विरोध करेंगे। आज इंडिया गठबंधन की बैठक हुई और जिस तरह से प्रधानमंत्री ने आरोप लगाया था घमंडिया गठबंधन, उसको लेकर भी ये नेता सचेत दिखे और एक बड़ा फैसला हुआ है। प्रधानमंत्री का उम्मीदवार कौन, इस पर अब शायद लड़ाई खत्म हो गई है। ईवीएम को लेकर बड़ा फैसला हुआ है। सीट शेयरिंग, कौन कहां कैसे चुनाव लड़ेगा, इसको लेकर भी बड़ा फैसला हुआ है। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं national dastak. इंडिया गठबंधन के नेताओं को लगभग पता चल चुका है कि मीडिया उनके खिलाफ है, इसलिए वो कोई ऐसा बयान नहीं देना चाहते हैं जिससे मामला फंसे। प्रधानमंत्री का पद कौन धारण करेगा, कौन होगा प्रधानमंत्री अगर गठबंधन जीतता है, इसके लिए भी सारे ऑप्शन खाली रखे गए हैं। मैं पहले दिन से कह रहा था, अगर 3 राज्यों में भी कांग्रेस हार जाती है तो 2024 में इंडिया गठबंधन मजबूत होगा और चुनाव ये लोग कायदे से लड़ेंगे। मैं फिर कह रहा हूं, जितने प्रधानमंत्री पद को लेकर जो ये नूरा कुश्ती थी उसको खत्म कर दिया गया है और सबके लिए बराबर का मौका रखा गया है। जिस तरह से राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में बीजेपी ने मुख्यमंत्री के लिए ऑप्शन खुले रखे थे, वही फार्मूला इंडिया गठबंधन ने अपनाया है। और एक तरफ जहां एनडीए का प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होंगे, लेकिन इंडिया गठबंधन में पीएम कोई भी हो सकता है। इससे ये होगा कि हर पार्टी अपनी पूरी बेस्ट देने की कोशिश करेगी। ममता बनर्जी हो, चाहे अरविंद केजरीवाल हो, चाहे नीतीश कुमार हो, चाहे खड़गे हो, सबकी कोशिश होगी कि हम बेस्ट दें, अखिलेश यादव बेस्ट दें। सबसे बड़ा तो ये सस्पेंस रखा गया है, साफ साफ कहा गया है कि कोई मीडिया में इस पर बात नहीं करेगा। ये बात तय है कि 2024 में अगर सरकार बनती है गठबंधन की तो कोई दलित, पिछड़ा, आदिवासी या अल्पसंख्यक ही प्रधानमंत्री होगा। ये इस मीटिंग का सबसे बड़ा सवाल है। दूसरी सबसे बड़ा सवाल यह है कि अब इंडिया गठबंधन तो 2024 तक चलेगा, ये तय है। तीनों राज्य में कांग्रेस की हार ने कांग्रेस की अकड़ को ढीली कर दी है और वो इस गठबंधन को बनाए रखना चाहते हैं और वो किसी कीमत पर इसी गठबंधन के तहत चुनाव लड़ेंगे। और देश भर में बड़ी बड़ी रैलियां इंडिया गठबंधन की होने वाली है। पहली शुरुआत 22 दिसंबर को होगी, मतलब ठीक 22 दिसंबर को देश भर में इंडिया के जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं, 28 दल जो हैं वो एक बड़ा विरोध प्रदर्शन करेगी। जिस तरह से 150 से ज़्यादा सांसदों को निलंबित किया गया। निलंबन की बात है तो मैं बता दूं, कांग्रेस के राजीव गांधी ने 68 सांसदों को निलंबित किया था, उसका रिकॉर्ड अब मोदी जी के सरकार में टूट गया है। वहीं पीएम को लेकर सब कुछ साफ हो गया है कि कोई झगड़ा नहीं है, प्रधानमंत्री को लेकर कोई झगड़ा नहीं है।
जो चुनाव जीतेगा गठबंधन की मीटिंग होगी उसके बाद ही होगा। इसका मतलब ये रास्ता साफ है, सबके लिए ऑप्शन है, बेस्ट करने का मुकाबला है। उसके बाद सीट शेयरिंग को लेकर जो मैं बता रहा था आपको कि जो फॉर्मूला उनको रास आ रहा है, जो पार्टी जहां लीड करेगी, जो सूत्र बता रहे हैं वही सीट शेयरिंग होगी। जैसे पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी लीड कर रही हैं तो उनको मौका दिया जाएगा, वो कितने सीटें देती हैं लेफ्ट को या कांग्रेस को, वो उन पर निर्भर करता है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस को दिया जाएगा कि आप सिंगल हैंडेड चुनाव लड़िए। लेकिन सवाल है कि अगर ये फॉर्मूला जो है वो कारगर होता दिख रहा है, कांग्रेस कोई हठधर्मिता नहीं करेगी और केंद्रीय नेतृत्व जो है वो सारे फैसले करेंगे, मतलब सबके लिए बराबर का मौका छोड़ा गया और घमंडिया गठबंधन वाला जो टैग था वो कुछ कुछ खत्म हो रहा है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है, इस गठबंधन में कुछ और लोगों को अगर नहीं लाया जाएगा तो मजबूत नहीं हो सकता है, चाहे वो तेलंगाना के बीआरएस हो, चाहे असदुद्दीन ओवैसी हो, या बीएसपी के mayawati हो, या चंद्रशेखर हो, या हनुमान बेनीवाल हो। कोशिश तो यही होगी इन लोगों की कि इनसे भी लगातार बात की जाए, जिसमें बीएसपी सुप्रीमो mayawati बड़ा फैक्टर है। तो 1-2 महीने में जनवरी फरवरी तक कुछ और आपको बदलाव दिखेंगे। लेकिन ये इंडिया जो 28 दल हैं इनका तो फिलहाल इंटैक्ट हो गया है, टैग हो गया है और ये एक साथ रहेंगे, एक साथ लड़ेंगे, ये तय है। उसके बाद जो सबसे बड़ी खबर है, आज जिस तरह से 151 गठ हुआ ईवीएम को लेकर, जाति जनगणना बड़ा मुद्दा होगा। ईवीएम को लेकर भी गठबंधन में बड़ी बैठक हुई है कि सारे दल जाके चुनाव आयोग से मिलेंगे। चुनाव तो इनको लड़ना होगा, लेकिन अखिलेश यादव ने जो बयान दिया था कि अगर इंडिया गठबंधन जीतता है तो चुनाव उसके बाद ईवीएम खत्म हो जाएगा, तो ये तो तय है कि अगर बीजेपी चुनाव हारती है, अगर इंडिया का जो गठबंधन है वो चुनाव जीतता है तो ईवीएम का वो आखिरी साल होगा, उसके बाद ईवीएम से चुनाव नहीं होगा, बैलेट से चुनाव होगा। तो ये जनता के सामने वो मैसेज ले जाएंगे कि अगर आप हमें वोट देते हैं तो हम ईवीएम खत्म करेंगे और बैलेट पेपर से चुनाव कराएंगे। ये बड़ा मुद्दा हो सकता है। जाति जनगणना, एससी एसटी ओबीसी की पॉलिटिकल जो पावर है वो बढ़ने वाली है, क्योंकि अब इंडिया गठबंधन के लगभग नेताओं को लग गया है कि सवर्ण समाज के लोग हमें वोट नहीं करते हैं, इसलिए उनके मुद्दों पर ज़्यादा प्रखर मुखर नहीं होना है। दलित, पिछड़े, आदिवासी, किसान, एमएसपी का मुद्दा उठाए, एमएसपी बड़ा मुद्दा होगा, महंगाई बड़ा मुद्दा होगा, राजनीतिक नौकरी बड़ा बड़ा मुद्दा होगा, प्राइवेटाइजेशन बड़ा मुद्दा होगा और एससी एसटी ओबीसी का रिजर्वेशन प्राइवेटाइजेशन में लागू हो जाए, ये भी बड़ा मुद्दा हो सकता है। तो ये तो लगभग तय है कि इंडिया गठबंधन में अब जाकर पूरी सहमति बन चुकी है। प्रधानमंत्री के पद को सस्पेंस रखा गया है और उस पर ताकि सबको लगे कि हम अगर बेहतर करते हैं तो हमारे पास ज़्यादा ऑप्शन है। इसका मतलब है कि ठीक जिस तरह से इंदिरा गांधी के खिलाफ एक बड़ा अलायंस बना था, राजीव गांधी के खिलाफ एक बड़ा अलायंस बना था, वही स्थिति इस बार बन रही है और नरेंद्र मोदी के खिलाफ एक बड़ा अलायंस तो बन ही गया है।
अब सवाल है कि लगातार बीजेपी, जैसे आज संसद में एक ब्राह्मण सांसद ने पूरा खेल बिगाड़ दिया, जहां 151 सांसदों की सस्पेंशन पर विपक्ष लीड लेती हुई दिख रही थी, वहीं एक ममता बनर्जी के ब्राह्मण सांसद ने धनखड़ साहब पर जिस तरह का कमेंट किया, धनखड़ साहब ने उसको अपनी जाति से, किसान कम्युनिटी से जोड़ दिया, अस्मिता से जोड़ दिया और इसको मीडिया हवा दे रही। तो ये तो विपक्षी गठबंधन को पता है कि उनका मीडिया नहीं है। तो एक बात तय है कि आज की बैठक में जिस तरह से खड़गे को आउट किया गया, उन्होंने आके बयान दिया, मीडिया को वो लोग बहुत टेकन टू बी ग्रांटेड लेने के पक्ष में है, उनको पता है कि मीडिया उनके खिलाफ है, social media पर उनका कैंपेन का जोर रहेगा। तो आपको 22 दिसंबर को बड़ा प्रोटेस्ट देखने को मिल सकता है और साथ ही पिछले 1-2 महीने में कुछ बड़ी रैलियां दिखेंगी जहां 28 दलों के नेता एक साथ इन रैलियों में शामिल हो सकते हैं। तो ये सबसे बड़ा अपडेट दे रहा हूं इंडिया गठबंधन की आज की बैठक की। बीजेपी के लिए अब बीजेपी क्या करेगी ये सबसे बड़ा सवाल है, क्योंकि प्रधानमंत्री का पद अगर घोषित हो जाता है इंडिया गठबंधन में तो थोड़ा मुश्किल था। बैकवर्ड घोषित करते तो शेड्यूल कास्ट के लोग नाराज होते, शेड्यूल कास्ट घोषित करते तो आदिवासी नाराज होते, अगर आदिवासियों को घोषित कर देते तो अल्पसंख्यक नाराज होते, अल्पसंख्यक को घोषित कर देते तो सवर्ण तो वैसे ही नाराज है। तो ये बात तो तय है कि इंडिया गठबंधन में कोई सवर्ण तो प्रधानमंत्री नहीं होने जा रहा है, क्योंकि ममता बनर्जी ने खुद खड़गे का नाम आगे बढ़ाया है, अरविंद केजरीवाल ने खुद उनका समर्थन किया। इसका मतलब है कि दलित, पिछड़े, आदिवासी, अल्पसंख्यक या किसान कम्युनिटी के लिए अगला प्रधानमंत्री का पद खाली है और अगला अगर इंडिया गठबंधन बनता है तो ईवीएम से वो आखिरी चुनाव होगा, ईवीएम खत्म होगा और तमाम ये मुद्दे जो हैं वो इंडिया गठबंधन ने तय किया है। तो ये एक बात तय हो गई है कि जो घमंडिया गठबंधन कहा जा रहा था उस टैग से इंडिया गठबंधन निकलना चाहता है और उनके नेता आपस में कोऑर्डिनेशन बनाए रखना चाहते हैं, ये साफ साफ दिख रहा है। तो ये बड़ी बैठक थी, इस बैठक का यही लबोलुआब था। 22 दिसंबर को किस तरह का मैसेज प्रोटेस्ट होता है वो आपको जरूर दिखाएंगे। फिलहाल संसद में 151 सांसदों को सस्पेंड कर दिया गया है और ये सबसे बड़ी खबर है और इसी के खिलाफ 22 दिसंबर को इंडिया की देश भर में विरोध प्रदर्शन होगा। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।